25 अगस्ते हर्याना विधानसभा का मौनसुन सत्र शुरू हो रहा है इसको लेकर हर्याना विधानसभा अज्यक्ष्ग्यांचन गुपता ने प्रेस कॉनफेस कर जानकारी दी उन्होंने बताया ऑई तक सथ जो है विधानसभा सदसे हैं जिनके तारांकित प्रशन जो है 396 मशेस्र, और तक आ अपील करते हैं विधायकों से यही कहा है कि यदि कोई भी मुद्दा है तो उस मुद्दे को लेकर वहाँ पर उठाएं उस पर चर्चा करें ना कि महाँ पर जो है जिस परकार हर बार जो है हंगामा देखने को मिलता है उन्होंने यही अपील करते हुए कहा कि कोई भी विशे है तो उस पर जो चर्चा की जाए ना कि उस पर हंगामा किया जाए क्यारवाज जिते तरहंस के साथ मृदुलियाद एमचन न्यूज चंडिगर केंद्री मंत्री राविंदर जीत सिंग आज गुरुगराम के मेदानता अस्पताल में पहुँचे थे जहां पे उन्होंने नो इंसा में घायल पुलिस कर्मियों से बाचित कर उनका हाल चाल जाना केंद्री मंत्री लाखुवास इलाके में भी गए जहां पे घायल और जो हिंसा में प्रभावित लोग थे उनके परीजनों से मिले और उनका हाल चल जाने की कोशिश की थी वहीं जब हमने केंदरी मंत्री से सवाल किया कि आखिर क्यों हिंसा के बाद मनोहर सरकार ने बुल्डोजर का जो कहर था वो वहाँ के लोगों पर बरसाया कैसी वो कारवाई समझते हैं तो उनका कहना था कि तोड़ फोर मनोहर सरकार ने की है तो इसका जवाब भी आप भाच्वा सरकार से मनोहर सरकार से लीजिए कैमरामेन चितन ग्रिशर्मा के साथ नीर अजवसिस्ट गुरू ग्राम इंडियन नेशनल लोकदल की हर्याना परिवक्तन यात्रा आज करनाल पोचिती करनाल पोचने पर पार्टी कारेकरताओं ने अभे चोटाला का जम कर स्वागत किया वहीं अभे चोटाला आज करनाल बार एसेशन में पोचेते दहां पर तमाम वकीलों ने भी अबे चोटाला का जोरदार तरीके से स्वागत किया जिससे कई न कई अबे चोटाला गद गद न जराए वही मीडिया से बादचीत में अबे चोटाला ने सरकार पर जम कर हमला बोला अबे चोटाला ने गोरक्षा और बजरंग दल पर भी ठीका हमला किया अबेच उटाला ने का आज वह करनाल पोचे हैं करनाल के लोगों ने कुछ समस्याएं उनके आगे रखिये आने वाले दिनों में विदान सबा सत्र शुरू होना है सत्र में वह करनाल की समस्याओं को जरूर उठाएंगे फिलाल जैसे जैसे अब चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं वैसे वैसे कहीं न कहीं राजनीतिक ब्यानवाजिया भी तेज होते हुए नजर आ रही हैं करनाल से मेचवन न्यूज के लिए कमल की रिपोर्ट पंचकुलास से धर्याना के विशेष एडी कोर्ट में आज थीबियाई के पूर्वजद सुधीर परमार को पेश किया गया ED की टीम द्वारा उन्हें आज ED कोर्ट में पेश किया गया जहां से ED कोर्ट ने उन्हें छे दिन की रिमान पर भेज दिया है आपको बता दे कि ये पूरा मामला कतित रूप से विश्वत खोरी और मनी लॉंडरी के आरोपों के चलते दर्ज किया गया था जिसके चलते आगामी कारवाई करते वे ED की टीम ने जहां वीरवार देर शाम को पूर CBI जजज सुधीर परमार को गुरुगराम से गिरफतार किया वहीं आज उन्हें पंचकुल अस्ति थर्याने की विशेश ED कोर्ट में पेश किया गया इसके साथ ही आपको बता दे कि यह जिस कंपनी से जुड़ा मामला उस कंपनी के डारेक्टर को भी पहले ही ED द्वारा गृफतार किया जा चुका है इस मामले में पूर्व जज के भतीजे अजय परमार की भी भूमी का सामने आई थी जिसके बाद पूर्व जज के घर भी ED की रेड हुई थी और उनके खिलाफ कुछ विश्वस नहीं सबूत ED के हाथ लगे थी पंच कुला से मेरी सयोगी विज़ा के साथ MH1 न्यूस के रिव मंग्शरान संसद के मानसुन सत्र का आज समापन हो गया 11 तारीत तक चलने वाले सत्र में कई सभाएं हुई और उसमें अधिकतर हंगामे की भेंटे सारा सत्र चड़ गया शुरुआत में ही विपक्ष मणिपूर के मुद्दे पर सत्र पक्ष को घिरता रहा इमांग की जाती रहे कि प्रधार मंतरी मोदी सदर में आये और इस पर वक्त अब्यदे प्रधार मंतरी मोदी जरूर बोले आखरी दिन बोले और उससे पहले ये कहा जा रहा था कि ग्रह के साथ पंजाब के जितने बिसांसत है अनों ने पानियों के मुद्द को भी लोकसवा रायसवा में उठाया वहीं इसके साथ अगर बात करें तो कई मुद्वों पर दिली सबसे एहम बिल रहा दिली का बिल जिसको राजसवा लोकसवा दोनों से पास सरकार ने करा दिया उसके बाद प्रोटेस्ट भी हुए सुशील रिंकू को इसी के मद्दे नजर फिर निलंबित कर दिया गया पूरे सेशन के लिए और इसके साथ ही संजे सिंग को भी सस्पेंड कर दिया गया था और आखरी दिन रागव चड़ा को भी हस्ताक्षर मामले में सस्पेंड कर दिया तो ऐसे में कई सांसत सस्पेंड कि भेंड चड़ गया और अब इसमें कई चीजे हैं कुछ बिल जो पास हुएं लेकिन जो बिजनेस पूरा एक लिश्ट किया गया था कि यह चीजे होंगी वो कहीं होती हुई सार्थक बहस नहीं देखी दिली से कैमरा में राधिते के साथ नेतिंद्वान कि यह चीजे हैं से टीजे देखी हैं